नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जीवकचिन्तामणि, शिल्पादिकारम एवं मणिमेकलै नामक महाकाव्यों की रचना के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले हमने संगम काल की संस्कृति है, संगम काल की शासन व्यवस्था है, इन सब चीज़ों के बारे में अच्छे से पढ़ा था। चेर, चोल, पाण्ड्य राजवंश के बारे में भी जानकारी प्राप्त की थी। तो इन सब के बारे में आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays में ओल्ड एज पे देख सकते हैं। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक एवं शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना पहुंच सके। तथा बेल आइकन दबाएं और आपको ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो चलिए पढ़ते हैं जीवकचिन्तामणि, शिल्पादिकारम एवं मणिमेकलै। जीवकचिन्तामणि नामक ग्रंथ संगम काल के बहुत बाद की रचना है। इसकी रचना का श्रेय जैन भिक्षु तिरुत्तक्कदेवर को दिया जाता है। इस ग्रंथ को तमिल साहित्य के पांच प्रसिद्ध ग्रंथों में गिना जाता है। यह एक आदर्श नायक की जीवन कथा है जो युद्ध तथा शांति दोनों कलाओं में निपुण है। वह एक ही साथ संत तथा प्रेमी भी है। युवावस्था में वह अनेक साहसपूर्ण कार्य करता है तथा प्रारंभ में ही एक विशाल साम्राज्य का स्वामी बन जाता है। प्रत्येक सैनिक अभियान में वह अपने लिए एकाएक रानी लाता है तथा इस प्रकार आठ पत्नियों के साथ आनंद मनाता है। कुछ समय बाद उसे सांसारिक जीवन से विरक्ति हो जाती है और अपने पुत्र के पक्ष में सिंहासन त्याग कर वह वन में चला जाता है। वहीं उसे मुक्ति प्राप्त होती है। वर्तमान रूप में इस काव्य में तीन हजार एक सौ चौवन छंद हैं, जिनमें केवल दो हजार सात सौ मूल कवि द्वारा रचित हैं। दो छंदों को उसके गुरु तथा शेष के किसी कवि ने लिखा है। तिरु तिरुत तिरुत्तक्कदेवर की रचना में श्रेष्ठ काव्य के सभी गुण विद्यमान हैं। कहा जाता है कि वह पहले चोल राजकुमार था जो बाद में जैन भिक्षु बन गया था। शिल्पादिकारम किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है देखिएगा। शिल्पादिकारम एक अद्वितीय रचना है। दुर्भाग्यवश इसके लेखक तथा समय के बारे में निश्चित जानकारी उपलब्ध नहीं है। एक मान्यता के अनुसार इसकी रचना चेरवंश के राजा सेनगुट्टुवन के भाई इलांगों ने की थी। शिल्पादिकारम को तमिल साहित्य के प्रथम महाकाव्य के रूप में जाना जाता है। इसका शाब्दिक अर्थ है नूपुर की कहानी।
शिल्पादिकारम की संपूर्ण कथा नूपुर के चारों ओर घूमती है। इस महाकाव्य के नायक और नायिका कोवलन और कणगी हैं। यह महाकाव्य पुहार कांडम, मदुरई कांडम और वजी कांडम तीन भागों में विभाजित है। इन तीनों भागों में क्रमशः चोल, पाण्ड्य और चेर राज्यों का वर्णन है। महाकाव्य में कवि ने तत्कालीन तमिल समाज का सजीव चित्रण प्रस्तुत करने के साथ ही साथ समाज में प्रचलित नृत्यों, व्यवसायों आदि का भी परिचय दिया है। शिल्पादिकारम महाकाव्य की कथा देखिएगा। इस महाकाव्य की कहानी एक अत्यंत लोकप्रिय कथा पर आधारित है, जिसका संक्षेप में विवरण इस प्रकार है। पुहार अर्थात कावेरी पत्तनम नगर के एक सुप्रसिद्ध व्यापारी का पुत्र कोवलन ने एक अन्य व्यापारी की पुत्री कणगी से विवाह किया। कुछ समय तक दोनों सुखपूर्वक रहे। एक दिन कोवलन की भेंट राजदरबार में माधवी नामक नर्तकी से हुई, जिसके प्रेम जाल में वह फंस गया। उसने नर्तकी के ऊपर अपना सारा धन व्यय कर दिया तथा अपनी पत्नी तथा घर को भूल गया। यहाँ तक कि उसने अपनी पत्नी के सारे आभूषण भी नष्ट कर दिए। किंतु नर्तकी द्वारा ठुकराए जाने पर कंगाली की हालत में वह पुनः पश्चाताप करते हुए अपनी पत्नी के पास वापस लौट आया। उस समय कणगी के पास केवल पायलों का एक जोड़ा ही शेष था। उसने खुशी से उन्हें अपने पति को सौंप दिया। उनमें से एक को बेचकर जीविकोपार्जन करने के उद्देश्य से कोवलन अपनी पत्नी के साथ मदुरा चला गया। वहां एक पायल को बेचने के लिए वह बाजार गया। इसी समय वहां के रानी का एक पायल राजकुमार के सुनार के षड्यंत्र से चोरी हो गया। राजा के नौकरों ने कोवलन को संदेह में जकड़ कर बिना अभियोग चलाए ही मार डाला। कणगी दूसरा पायल लेकर राजा के पास गई तथा अपने पति की निर्दोषता का प्रमाण दिया। आत्मग्लानि से राजा की मृत्यु हो गई। इसके बाद कणगी ने अपनी क्रोधाग्नि से मदुरा को जला डाला तथा चेर राज्य में चली गई। वहीं पहाड़ी पर उसकी मृत्यु हो गई। स्वर्ग में वह अपने पति से मिल गई। मृत्यु के बाद उसकी प्रतिष्ठा तमिल समाज में सतीत्व की देवी के रूप में हुई। उसके सम्मान में मंदिर बनवाए गए तथा उसकी पूजा की जाने लगी। शिल्पादिकारम एक उत्कृष्ट रचना है जो तमिल भाषा में रचित है। तमिल जनता में राष्ट्रीय काव्य के रूप में मानी गई रचना है। नीलकंठ शास्त्री के शब्दों में यह अनेक अर्थों में तमिल साहित्य में अनुपम है। इसमें दृश्यों का जैसा स्पष्ट चित्रण है तथा छंदों का जैसा दक्षतापूर्ण प्रभाव है, वैसा अन्य किसी रचना में नहीं मिलता। वस्तुतः यह एक यथार्थवादी रचना है जिसमें लोक जीवन की संवेदनाओं को सुरक्षित किया गया है।
अब देखिएगा मणिमेकलै का लेखक कौन था? तो शिल्पादिकारम के कुछ समय बाद मणिमेकलै नामक ग्रंथ की रचना हुई तथा इस पर शिल्पादिकारम का ही प्रभाव दिखाई देता है। इसकी रचना मदुरा के व्यापारी सीतलैसत्तनार सीतलैसत्तनार ने मणिमेकलै की रचना की, जो एक बौद्ध था। यह ग्रंथ आधुनिक तमिल साहित्य के पांच महाकाव्यों में से एक है। इस महाकाव्य की नायिका मणिमेकलै कोवलन शिल्पादिकारम के नायक की प्रेमिका नर्तकी माधवी से उत्पन्न पुत्री है। माधवी अपने पूर्व प्रेमी की मृत्यु का समाचार सुनकर बौद्ध भिक्षुणी बन जाती है। राजकुमार उदय कुमारन मणिमेकलै से प्रेम करता है तथा उसे प्राप्त करने का प्रयत्न करता है, किंतु मणिमेकलै चमत्कारिक ढंग से अपने सतीत्व को बचा लेती है। अंततः वह भी अपनी माता के समान बौद्ध धर्म का आलिंगन कर भिक्षुणी बन जाती है। मणिमेकलै ग्रंथ को तमिल भाषा की ओडिसी भी कहा गया। तो तमिल भाषा की ओडिसी किसे कहा गया है? मणिमेकलै को। इस ग्रंथ की कहानी दार्शनिक एवं शास्त्रार्थ संबंधी बातों के लिए बनाई गई है। इसका महत्व मुख्यतः धार्मिक है। इसमें तर्कशास्त्र की भ्रांतियों की लंबी व्याख्या है। इस ग्रंथ की अधिकांश कविताएं हिंदू तथा अन्य धर्म विरुद्ध संप्रदाय वालों के बीच वाद विवाद और दूसरे धर्मानुयायियों के मतों के खंडन मंडन संबंधी विचारों से परिपूर्ण हैं। इस प्रकार मणिमेकलै का महत्व शिल्पादिकारम जैसा नहीं है। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने तमिल अर्थ सॉरी संगम साहित्य के जो महाकाव्य थे उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। हम इसी प्रकार से आपको और भी चीज़ें पढ़ाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।